नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में हम आज 29 दिसंबर फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट के पेपर में आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के जीके का पेपर में इसमें टोटल सॉल्व कराऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि सुरेश्वर टेम्पल कहाँ पर स्थित है? सुरेश्वर टेम्पल दोस्तों ये असम में स्थित है। ठीक है, इसके बाद पीर पंजाल टेम्पल किसके नाम पर रखा गया था? ये अटल जी के नाम पे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जीएसटी कौन सा कर है? ठीक है दोस्तों, ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है। जीएसटी कौन सा कर है? तो ये इनडायरेक्ट कर है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रेसिडेंट आर्टिकल, प्रेसिडेंट आर्टिकल से पूछा था दोस्तों, ये आर्टिकल बावन से लेकर के बासठ तक है। ठीक है ना, इसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों कि आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो आईसीसी का हेडक्वार्टर ये दुबई में है। ये भी क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट में आया था। ठीक है दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि आईपीएल विनर कौन सी टीम बनी थी? तो ये मुंबई इंडियंस बनी थी। ठीक है दोस्तों, कितनी बार बनी? ये पाँच बार हो चुकी है। ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है चूने के पानी का फॉर्मूला क्या है? तो सी ए सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, पित्त रस कहाँ से निकलता है? तो ये लीवर से निकलता है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है लाइकेन क्या होता है? तो थैलोफाइटा होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रॉबर्ट हुक ने किसकी खोज की थी? तो कोशिका की खोज की थी। तो खोज के बारे में भी क्वेश्चन आ रहे हैं दोस्तों, आप पढ़ लीजिएगा, इसके बाद एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, सर्वग्राही ब्लड ग्रुप तो ए ए बी प्लस। ठीक है, ये सर्वग्राही होता है। ठीक है दोस्तों, तो आप इसके बारे में भी जान लीजिएगा, ब्लड के बारे में भी थोड़ा पढ़ के ही जाइएगा। नेक्स्ट आता है तेलंगाना के गवर्नर कौन थे? तो तामिलिसाई। ठीक है दोस्तों, सेल के चेयरमैन, दोस्तों चेयरमैन से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में, तो आप जो अभी हाल ही में निर्मित हुए हैं चेयरमैन तो उनको पढ़ के ही जाइएगा। ठीक है ना, तो सेल के चेयरमैन जो हैं अभी अनिल कुमार चौधरी जी हैं। ठीक है, इसके बाद टाइगर रिजर्व से क्वेश्चन आया था दोस्तों कि इसमें से कौन से टाइगर रिजर्व है? तो जिम कॉर्बेट था। ठीक है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग था दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आदर्श ग्राम योजना के फादर कौन है? तो दोस्तों आदर्श ग्राम योजना के जो फादर हैं जेपी नारायण जी हैं। ठीक है, भूटान की राजधानी से भी क्वेश्चन आ रहे हैं दोस्तों, फर्स्ट शिफ्ट में भी आया था और सेकेंड शिफ्ट में भी पूछा था। ठीक है ना, तो भूटान की राजधानी क्या है? थिम्पू है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे लंबी भारत की रोड कौन सी है? तो एन एच फोर्टी फोर है। ठीक है दोस्तों, ये सेकेंड शिफ्ट का क्वेश्चन है।
इसके बाद जीएसटी का फुल फॉर्म, ठीक है दोस्तों, जीएसटी का full form goods and service tax. तो जीएसटी के बारे में भी आप थोड़ा पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ये कब से शुरू हुआ, इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है ना। तो इन सभी के बारे में सबसे पहले कहाँ लागू हुआ, ये सब आप पढ़ के ही जाइएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस के किस सत्र की अध्यक्षता की थी? तो 1924 में, ठीक है, ये बेलगांव से की थी, ठीक है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, गीत गोविंद किसके द्वारा लिखा गया है? तो गीत गोविंद रचना किसके द्वारा लिखी है दोस्तों? जयदेव के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एएससीसी का फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा ऑटोमेटिक सीक्वेंस कंट्रोल कैलकुलेटर, ठीक है। तो इन फुल फॉर्म भी आप पढ़ लीजिएगा, जैसे एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है, ये सभी फुल फॉर्म आप कंप्यूटर से रिलेटेड पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आता है कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो यह नई दिल्ली में है। इसके बाद दोस्तों पालघाट दर्रा भारत के किस किस राज्य के बीच है? तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दोस्तों इसे आप कमेंट्स में कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, शेरशाह सूरी का मकबरा कौन सा है? तो दोस्तों ये कहाँ पे है? सासाराम, ये बिहार में है, ठीक है, याद रखिएगा। मकबरे से भी क्वेश्चन आ रहे हैं दोस्तों, आप मकबरे भी पढ़ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, टीपू सुल्तान की मस्जिद, तो ये कोलकाता में, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हुमायूं नामा किसने लिखी थी? दोस्तों हुमायूं नामा किसने लिखी थी? गुलबदन बेगम ने लिखी थी, ठीक है। ये हिस्ट्री से क्वेश्चन आ गया। संविधान से क्वेश्चन आया दोस्तों, संविधान सभा की स्थापना कब हुई थी? 1946 में हुई थी, ठीक है। लेमन का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? 2.2 से 3.3 तक होता है, इसके बीच होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है? तो विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। तो सभी विटामिन आप पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ठीक है ना। जितनी भी विटामिन है आप सभी रट के ही जाइएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आना ही आना है। और क्वेश्चन को दोस्तों लिख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है तो रिपीट भी हो रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गणतंत्र दिवस के चीफ गेस्ट कौन थे? तो दोस्तों 2020 में जायरो अल्बोजोनो, ठीक है, ये थे चीफ गेस्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ। दोस्तों ये क्वेश्चन के ये जो है था ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका आंसर था, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कावेरी जल विवाद, ठीक है। कावेरी जल विवाद किन किन राज्यों के बीच है दोस्तों? तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच है। इसके बाद एक रीजनिंग का क्वेश्चन इसमें शामिल हो गया दोस्तों, A B E equal to आठ तक K L M equal to क्या होगा, ठीक है, आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि यूरेनियम का भंडारण कहाँ पर है? दोस्तों यूरेनियम का जो भंडारण हुआ है झारखंड में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सेंट्रल ड्रग्स रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? तो यह लखनऊ में है, ठीक है। नेक्स्ट आता है 2016 में आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तो ये आर उर्जित पटेल थे, ठीक है।
तो इस प्रकार ये दोनों शिफ्ट के जीएस का पेपर है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर चैनल में पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।